यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ वरदाते बढ़ते जा रही है प्रशासन चुपी साधे हुए है हर्याजामें दन पर दन बदमाशों के हौसले बुलंद होते जा रही है हर्याणा में बदमाशों में खौफ अब खत्म होता जा रहा है, और साथ ये एक निलगातार वारदाते, रखती ही जा रहए है, बदमाशों के होसले बलंद होते ही जा रही है। हर रोज एक बाद एक वार्दाते सामने आती हैं जिसको लेकर आज जो सवाल उट रही है वो है कि कब तक अप राधू पर लगाम लगेगी ये बड़ा सवाल है आखिर कब अप राधू पर लगाम लग पाएगी क्या सो रहा है प्रशासन ये भी बड़ा सवाल है क्यों आप राध लगातार बढ़ते जा रही है इस पर आप हमें कॉल कर सकते हैं अपनी राय दे सकते हैं जादा से जादा आप कॉल करें और हमारे नंबर्स आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लेश हो रही है क्यों हर दिन जो वारदाते हैं वो बढ़ती जा रही है क्यों मामले थमने का नाम नहीं ले रही हो चाहे हत्या हो लूट हो डकैती हो रेप हो हर रोज ऐसे मामले लगातार बढ़ते ही जा रही है तो देश के आवाज में हर्याणा में बढ़ते क्राइम को लेकर आज आवाज उठा रही है कि आखिर क्यों हर्याणा में लगातार क्राइम बढ़ता जा रहा है क्राइम में नमबर वन हर्याणा आखिर क्यों बन गया है और नमबर वन हर्याणा की मिसाल दी जाती थी और वही अब हद्याणा जो है वो क्राइम में नमबर वन बनता जा रहा है आखिर क्या कुछ वज़ा आपको इसके पीछे नज़र आती है क्या बदमाशों के होसले बुलंद होती जा रही है क्यों रेप, मुर्डर और अपरहन के मामली लगातार बढ़ते जा रही है आखिर सरकार क्या कर रही है क्या कानून का खौफ बदमाशों में खत्म हो गया है तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं इस कारेक्टरम में नमबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रही है इन नमबर पर आप जादे से जादे फोन करके हमारे साथ इस कारेक्टरम में जुड़ें अपनी बात रखें अपनी आवाज उठाएं और हमें बताएं आपको क्या नज़र आता है क्यों आखर हर रोज जो वारदाते हैं क्राइम है वो हधियाना में बढ़ता जा रहा है क्या सरकार सो रही है क्या प्रशासन सो रहा है क्या कानून का खौफ जो है वो बदमाशों में खत्म हो गया है क्या को जवज़े आपको इसके पीछे नज़र आती है कानून का खौफ अगर खत्म हो रहा है तो क्यों खत्म हो रहा है। आफ एक्षरकर उनिफे जने फ़ Bradley से इंडंती आपनी ऐद से पहले नमिसुन का पहले शुक्त हों झिष्चान का शुक्तार में न मश्चाम में you're a में जो पाराड पढ़ रहा है रही इसके पीझे जा放 जिमा वह स्कार का है क्योनकि सरकार इनके खलाप सक ना दो देख रही है तर लगातार सरकार की विफलता थामने आरी है हो आप आपर दी-वी में हर रोज नियुज भी देख त cockpit कैसे मेडिया में एक व बना लिया है फब बना दिया मेडिया वह तीजे नहीं दिखा बारा है जो दिखाना चाहिए उंको तो कहीं न कहीं सरकार की और प्रसासन की दोनों की मिली भगत है और हर्याना में इतना जो क्राइम रेट बढ़ रहा है भी जी मीडिया दिखा रहा है तब ही ये मामले सामने आपा रहे है अनिल बहुत शुक्रिया अपनी बात रखने के लिए मीडिया अपना काम बखू भी कर रहे है और इसलिए ये जानकारी जो है तमाम जनता तक पहुँच रही है कि किस तरह से यहाँ पर अपराद जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है बदमाश्यों के हौसलिक इसकदर बुलंद होते जा रही है क्योंकि मीडिया ये काम कर रहा है अपनी राय रख सकते हैं हमें बता सकते हैं नंबर्स आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं नंबर्स पर आप जादा से जादा फोन करें और हमें बताएं कि आखर आपको क्या इस पूरे मामले में नजर आ रहा है क्यों आखर आज बदमाशों के होसले इसकदर बुलंद हो गए हैं और इसी बीच कुरुक्षेत्र से हमारे साथ पियूश फोन लाइन पर जोड़ गए हैं स्वागत है पियूश बात रखिये अपनी देखे जब तक सरकार अपनी कटर कटम नहीं उठाएगी करता है जब तक कानूनों में बद्दाव नहीं तक तक इस तरह किस था प्रात होने लाजमी है कि आम जब लोगों को लगे करकि सरकार कुछ नहीं कर रही है पुलिस का अपने काम डिक से वही कर रही है तो अपरादियों के होसले बुलद होनी हो लिए होंगे बोड़ा से समय बचा है तो जितना ही अपराद के लिए उत्रप्रदेश सरकार ने एक्शन लिया जा रहा है उत्रप्रदेश सरकार के और से स्कौड बनाकर बदमाचू पर नकैल कसने की वैसे ही कुछ कदम हध्याना सरकार को भी उठाने चाहिए ताकि अपराधू पर नकैल कर दो को सकते हैं तो आप हमार साथ क्या माद कर सकते हैं सभी दर्श क्लिवरा बदया से लिए यादव तैसा अधने पर डर्शक आप रखे अपनी अवंटिका जी नमसकार हर्याना में वरेषटाचार और अपराद ने तो आस्मान फिर रख्त sponsor है, जी, हर्याना सरकार हर रोज वरेषटाचार और अपराद मुक्तोंने का अलाब प्तू है, हर्याना की पूर्न भविख्मत वाली मजबूत, इमानदार खटरा सरकार ने वरेषट अधिकारियों और ग सरकार कम से कम नहीं आने वाली है अब प्रदेश के अंदर सत्ता में इस पार्टी की सरकार नहीं आने वाली है आपको क्या रबता है आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं अपनी राय रख सकते हैं हमें बता सकते हैं कि आखर आपको क्या इस पूरे मामले में नजर आ रहा है आख कोई भी अपराद करने से पहले वो तनिक नहीं सोचते हैं और किस तरह से हर रोज आए दिन जो है इसी खबर निकल कर सामने आते हैं कि वार्दात जो है अपराधों की वह लगातार बढ़ती जा रही है चाहे हत्या हो लूट हो डकैती हो किसी का मर्डर हो ग्यांग्रेप हो ऐ क्राइम में नंबर वन अहरी आ जो है वह अब बनता जा रहा है क्यों आखर अर्या गसा की मिशाल दिझा यह पूरह Stevens कि यह दिए छो बढ़े फुर्ट राद जो कि परे गोली माली तो हमेशा कोई क्राइव उन싹 को मिली जाती है जा जा कभी नहीं होता कि मतलब आज मिले तो अगर चाहे वह को प्रदर्शन कर रहा पूरे हर्याना के यहाल है तो ऐसा लग रहा है कि प्रदर्शन वाला प्रदेश बनता जा रहा है और आप तो इतने बढ़ते जा रहे हैं कि मतलब घर पे बाहर निकलना भी मुश्किल हो जा रहा है मैं बहुत दिक्कत है बहुत शुक्री आपने बात रखने के लिए तो घर स प्रदर्शन प्रदेश बनता जा रहा है जूती हमारे साथ पानीपत शेगली दर्शक फूल लाइन पर है स्वागत आपका जूती बात रखिया अपनी अप्र आफ्टरून जी जी आफ्टरून आज की ताही मतलब लोगों की मान सिकता इतने खराब हो चुकिया कि मतलब इ प्रदेश में बढ़ रहा है उसको रोके जाने के आवश्यक्ता है आपको क्या लगता है आप फोन कर सकते हैं लगातार हमारे नंबर्स आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लाश हो रही है नंबर्स पर आप जादा से जादा फोन करके हमारे साथ इस करेक्टर में जुड़िए द क्या आज सरकार और प्रशासिन की नाकामी जो है वो आपको नज़र आती है क्यों आखर कानून का खौफ जो है वो बदमाशों में खत्म होता जा रहा है आप हमें फोन करके इस पर अपनी राय दे सकते हैं आप जादा से जादा हमें फोन करें अपनी राय रखें और हमें बताएं आपके हमारे नंबर्स आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रही हैं नंबर्स पर आप जादा से जादा फोन करके हमारे साथ इस कारेक्टर में जुड़ सकते हैं देश के आवाज का ये मंच आपके लिए खुला हुआ है हादियाना प्रदेश जिसका ये म बुलंद होते जा रही हैं क्यों रेप मर्डर अपरहन जैसे वार्दा जो है वो लगातार बढ़ रही है आखर सरकार क्या कर रही है ये बड़ा सवाल है आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं इस कारेक्टर में नंबर्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रही है नंबर्स पर आप जादा से जादा फोन कीजिए अपनी राय दीजिए और हमें बताएं कि आखर आपको इस पूरे मामले में क्या कुछ नजर आता है तो देश के अवास का ये मंच आपके लिए खुला हुआ है आप सभी दर्शक हमारे साथ इस कारेक्र में जूर सकते हैं और हमें बता सकते हैं कि आखर आज क्राइम में जो नंबर वन हर्याना बनता जा रहा है उसके पीछे आपको क्या कुछ नजर आता है और इसे भी जो सुमन हमारे साथ पानिपत चेंगली दर्शक ओन लाइन पर हैं इस बागत आपका सुमन बात रखिए अपनी क्राइम आज कल बहुत ही बढ़ता जा रहा है इसे कम करना चाहिए यह क्यों ऐसा हो रहा है बहुत शुक्रिया सुमन अपनी बात रखने के लिए तो क्राइम लगातार बढ़ रहा है इसको कम करने की जरूरत है ऐसा क्यों रहा है ये सुमन गे सवाल क्या है लेकिन सवाल यही है क्या सरकार और प्रशासन सो रहा है क्या प्रशासन जो है वो नींड में है या सरकार सो र पार रही है और क्या कुछ वजह जो है वो आपको नजर आती है आप हमारे साथ इस कारिक्रम में जुड़ सकते हैं देश की आवाज का ये मंच आपके लिए खुला हुआ है और आप हमें फोन कीजिए जादा से जादा नंबर्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लाश ह हो रही है इन नमर्स पर आप जादा से जादा फोन करके हमारे साथ इस कारिक्रम में जुड़ सकते हैं और इसे बीच राजकुमार हमारे साथ रोह तक से अगले दर्शक फोन लाइन पर हैं स्वागत आपका राजकुमार बात रखिये अपने तिंसकार मेडम जी नमसकार चारो तरफ अंदेर मचा है पानी मेंगा सफ़ा खून पैसे वालों की जेब में है आज का हर कानून अंदी पीसे कुटे खाएं सारी रस मलाई किस किस की बात करें हम किस से करें ललाई बैटी बचाओ बैटी पढ़ाओ हरियाना में एक खेल है मनोबर सरकार हर मुद्दे पर खेल है खाकी और जिश्वत का बला पुराना मेल है हर काम की जिश्वत खाने वाला पुलीस परशातन खेल है बली उमीन्दों के साथ बनाया मुख्य मंत्री आपको बातों से ना बात बनेगी जंता को हिसाब दो थेंक्यू सर जड़ सकते हैं देश के आवाज का ये मंच आपके लिए खुला हुआ है और सवाल यही की आखिर क्यों हर्याना प्रदेश जो है वो क्राइम में नंबर वन प्रदेश बनता जा रहा है अगर कल की ही बात करें तो कई ऐसे मामले सामने आए जहां पर घर से ही उठाकर किसी हुआ हो चाहे उतल अपको बता है यह घर किस तरफ है कैसे अभल में बढ़ता जा रहा है अलो जी अनीत हमार साथ यमन नगर से फोल आइं पर अनीता करने फोल रहे ह structured क्यों यह क्राइम के पिछे यह जो मुबाइल के ओपर वड़ सब्सक्राइब और यूटूब के ओपर जिसमें भी यह सेक्शी सीन आते हैं तो बड़ा आदमी भी देखके अपने आपको कंट्रोल नहीं कर सकता तो बच्चे दो कहां कंट्रोल करें लिए जब तक यह होता है पूरे बिल्कुल दिये लिए लिए खेस्बुक पे भी अब तो आने लगे तो चोटे बच्चे हाथ में रखते हैं उनके जमागते क्या असर होता है इस तरफ कोई धिहान नी दे रहा है मैं कहते है खुल के परसासन को यह बात बताईए कि अगर इसको यह बंकिया जाए तो दुनिया के अंदर यह रेपिस कम हो जाएगे बहुत शुक्रिया आपनी बात रखने के लिए नीटा तो नीटा यहांवर मांग उठा रही है कि कंट्रोल जो है वो सोचल नेट्वर्किंग कपर कम से कम हो क्योंकि बच्चे जो है उनके मानसिक सिर्दी पर भी इस जिसके बाद में इस पर आक्शन भी लिया जाएगा तो आखिर सवाल यही कि क्यों हर्याना जो है वो क्राइम में नंबर वन बनता जा रहा है जैसा हर्याना प्रदेश की मिसाले दी जाती थी वही हर्याना प्रदेश आज क्राइम में नंबर वन बनता जा रहा है चाहे वो रेप के मामले हो अत्या लूट जकैती जैसे जितने भी मामले आप ले ले अपराद जो है वो घटने की बजाए हर दिन बढ़ते ही जा रही है हर दिन कई ऐसे खबरे निकल कर सामने आते हैं जिससे की हधियाना प्रदेश जो है एक बार फिर सोचने को मजबूर हो जाता है किस तरफ हधियाना प्रदेश जा रहा है क्राइम का ग्राफ जो है वो हर दिन बढ़ता ही जा रहा है क्या कुछ वजह आपको इसके पीछे नजर आते हैं आप हमें फोन कर सकते हैं जादा से जादा फोन कीजिए नंबर तापकी टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रह हैं आप ज़्यासता करके हमारे साथ इस कारिक्राव में चुर सकते हैं जब अपनी रख सकती Earth अब कोई सुझाव भी देना चाहते हैं अगर आपको लगता है कि सरकार अगर कोई क्दम उठाए जो आफ़ाई है तो पर क्लाइब जो है उस पर काबू पाया जा सकता है आप आप उसको लेकर भी अपनी यहाँ पर विचार रख सकते हैं, राय अपनी देश सकते हैं और आपकी बात जरूर सियासरदानों तक पहुंचेगी, खबर अभी तक के माधियम से, आप जादा से जादा फोन करें और नमबर्स आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रही हैं, नमबर्स के जरीए आप हमारे साथ इस कारिकरम में जुड़िए, अपनी राय रखिए और साथ ही इस कारिकरम में जुड़िए और हमें बताएं आकर आपको कैसे लगता है कि जो अपराद बढ़ रही है हर याना प्रदेश में हर दिन उन पर कैसे काबू पाया जा सकता है आप हमारे साथ इस कारिकरम में जुड़के अपने विचार साज़ा कर सकते हैं तो देश की आवाज का ये मंच आपके लिए खुला हुआ है और आप इस मंच पर जरूर अपनी आवाज उठाएं और बात रखें अपनी नंबर्स आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं इन नंबर्स पे रिज़र ये आप जादा से जादा फोन करके हमारे छेड़ खानी की मामने हैं वो कम से कम रोके जा सके हैं स्कूल कॉलेजिस के बाहर जो है महिला पुलिस तैनात कर दी गई लेकिन इसके बावजूद भी हालत जो है वो काबू में आने को तयार नहीं है डायल एक शूने शूने जो है स्कीम वो भी शुरू की गई ताकि पु प्लब्द हो सके फोन करने पर जो है वहां पर पहुंच सके मदद के लिए लेकिन इसके बावजूद भी असर जो होता हुआ नजर नहीं आ रहा है और से बीच मुहमद अक्रम हैद्रबाद से हमारे साथ दर्शक फोल आई पर हैं स्वागत आपका मुहमद अक्रम बात रख हैं अगर मैं बोलता भी रहूं तो कम हैं जिकी तुर्पा ने लेकिन लाच प्लाट को कुछ भी ने ल्गा सकती पूरे हिंदुस्तान में को साथ मैं लगा हैं लिक्ता कि अपनी परीवी है वह सीट की वह वृ मेरं कि Rank तो इनको जो है चानों में फासी में दे सकते हैं बेलुकुल। तो बहुत शुक्रिया मुहमद अक्रम अपनी बात रखने के लिए और जाहिर तो आपर ये गुस्सा जो है हर देशवासी के दिल में है यही गुस्सा हरे के अंदर से निकल रहा है कि आखर क्यों रेप जैसे अपराद हो पर नकैल नहीं कसी जा रही है और जिस तरह से पर निक्ता रखने वाले लोगों के अंदर बैठेगा और ऐसे अपराद जो है वो भी होने से रुकेंगे जरूरी है कि एक डर जो है वो जरूर यहांपर बनाया जाए कानून का डर जो पहले होता था वो कानून का डर अब फिर से लाने की जरूरत है क्योंकि कानून का जगाधरी से से बीच अगली जर्शक फोन लाइन पर हैं स्वागता आपका अनीता बात रखी अपने अपने अपनी जितने मुवाइल के यूटूब को पर गंदे से गंदे सीन बेजने हैं आज कल दो साल के बच्चे से लेके और हर पीड़ी के बच्चे बड़े बड़े अब बच्चे अगल जाएंगे जब तक यह चुछ नहीं होगा ना सरकार क्या कोई हंदुस्तान में कोई तो कम नहीं कर सकते हैं लेकिन सोशल नेटवर्किंग कर चुछ होनी की बात है कि उस पर बच्चे जो है यहां पर सोशल नेटवर्किंग के उतने आधी ना बने और स मान सिकता है. उससे छेठचार ना हो सकें. जरूरी है कि इस तरह के कदम सरकार की और से उठा जाया जाएं साथ ही कान? चोटे चोटे बच्चे जिन्हों ने भी दुन्या को ठीक से जाना भी नहीं उनके साथ में इस तरह की वार्दातों को अन्जम दिया जा रहा है सोहनलाल हमारे साथ शिम्रा से अगले दर्शक फोन लाइन पर हैं स्वागत आपका सोहनलाल बात रखिए अपनी नमस्कार जी कहां से खत्म हो गई हर्प्याचार जब कोई कानून नाम की चीज दी नहीं है सरकार को बोले कानून उब्राओं को जिससे डर पैदा हो जिसे डर पैदा हो जाए ऐसा कानून बनाओ को या सजा रख जो जो जर जाए फिर का सिया के कुछ नहीं हो सकता जी बहुत शुक्रीया सोहनलाल अपनी बात रखने के लिए तो दर का रहे हैं सोहनलाल और सभी क्योंतर इमांक जो हैं वह की जा रही है आप सभी हमारे साथ पोलाइन पर जोड़ सकते हैं बर्वाला से रितिका हमारे साथ पोलाइन पर हैंगली दर्शक स्वागत आपका रितिका बात रखिए अपने हालो मैं मैं यह कहना चाहते हूं जैसे डेली रेप केस आरे हैं मर्डर केस आरे हैं सरकार को स्टेप क्यों नहीं ठाटी अब जैसे रेप केस की न्यूजिन के पैसा यह उसे टाइम एकदम फांसी देंगे यह लोग तब ही किसी के दिमाग में गए तो सोचते हैं कि केस चल रहे हैं चलते रहेंगे वो चार सार चलेंगे पांच आल उन्दस पोर्ट इनको फांसी देनी चाहिए अब जैसे यह बरवाला में मैं कल मर्डर का केस आया खुले आम दिन दिहाडे कोली है चली है तो क्यों नहीं इनको पुलिस पकड़ती है अगर चाहिए तो दो दिन में भी पकड़ सकते है तीन दिन में अगर पुलिस ट्रोंग होगी सब कुछ होगा हमारा जब यह पकड़ चार साल पांच साल केस चलता रहेगा ऊसके बाद में शायद वो दिया हो जाएं यह सजा उनको उतनी ना में यह एक जो डर था वो खत्म हो रहा है तो इसलिए सकत कानून को किये जाने की मांग पंग यह वह उठाई जारही है और इसे बीच नर्गिस हमार साथ अगरी दर्शक पून लाइन पर हैं स्वागत आपका नर्गिस बात रखे अपनी नर्गिस आवाज मिल पा रही आपको नर्गिस सुन पा रही है चलिए संपक तूट गया है और फर से आप जूड़ने का प्रयास कीजिएगा और विकास हमार साथ अलाहबाद सिफ ओन लाइन पर हैं दर्शक स्वागत आपका विकास बात रखे अपनी बहुत शुक्र आविकास अपनी बात रखने के लिए तो अपराद जो बढ़ रहा है प्रशासन की कही न कहीं लापरवाही जो है उसको एक वजह यहां पर बताया जा रहा है तो हर्याना परदेश में अपराद लगातार बढ़ते जा रहे हैं लेकिन उम्मीद यही कि अब जरूर सरकार जागीगी और साथ ही इन पर नकैल कसने की कोशिश जरूर की जाएगी देश के आवाज में फिलाल आज के लिए बस अतना ही आम देखते लिए खबर अभी तक नमस्कार झाल